तो जिन लोगों के लिए क्रोकोडाइल और एलिगेटर एक ही बात है चीता और लेपरड एक ही बात है यानि कि दो एक जैसे देखने वाले जीव लोगों को फर्क नहीं पता चलता दोनों में उसी तरह से भाई शास्त्रिय संगीत में भी ऐसा होता है दो हूब हूब दिखने वाले राग फर्क नहीं पकड़ पाते हैं उन दोनों में कि भेरव है या कालेंगड़ा हमें नहीं पता चलता हम कालेंगड़ा को ही भेरव समझ लेते हैं या भेरव को ही जोगिया समझ लेते हैं यानि कुछ-कुछ संप्रक्रती रागें ऐसी हैं जिनकी समता और विभिनता का हमें भान नहीं हमें नहीं पता कि उन दोनों में फर्क क्या होता है तो आज कुछ-कुछ examples के थुरू में आपको दो रागों के फर्क को कैसे पहचानता हैं वो बताऊंगा मूल तह examples लूँगा डीटेल फर्क नहीं बताऊंगा डीटेल फर्क हम किसी और दिन किसी और चर्चा में जानेंगे कि भहरव और कालिंगडा का फर्क, सोहनी मारवा पूरिया का फर्क, दर्बारी और जानपूरी का फर्क या पहाडी, देशकार और भूपाली का फर्क, यह जो एकदम सिमिलर, एकदम समपर करती हैं जिनके स्वर्तक सेम हैं, इनमें क्या फर्क होता है, यह हम किसी और दिन चर्चा करेंगे लेकिन आज यह वीडियो हर किसी के लिए काम आ सके, इसलिए मैंने इसका टॉपिक ऐसा चुना है वो लोग जो कहते हैं कि शास्त्रे संगीत में क्या विविदता है हर चीज तो तुम लोग सेम ही गाते हो, वही सारे गमपा धनीसा गाते रहते हो लेकिन शास्त्रे संगीत में तो खाली स्वर वही हैं उनके लिए, वही सारे गमपा धनीसा है उनको नहीं पता कि शुद्ध का कोमल भी होता है, कोमल का तीवर भी होता है और दौनों का मिश्रण भी होता है तो कुछ उन लोगों के लिए और कुछ शास्त्रे संगीत के विध्यारतियों के लिए आज हम रागों में विभिनता कैसे पहचानी जाती, कैसे विविधता है, विराइटी है, डाइवर्सिटी है और संपरकृती रागों की क्या similarities और differences होते हैं, उनके कूछ key points हैं, जिनको अ पड़ता है, आधी अधूरी बात, जो है, आधी जानकारी, आधी अधूरी जानकारी जान लेवा होती है, या तो पूरा लीजिए या बिल्कुल मत लीजिए, ठीक है, तो मेरे ख्याल से तो आप पूरा लेंगे, क्योंकि इतना देखी चुके हैं वीडियो, आगे भी दानकी आता है, सारे मपद दर्माः पा, दर्मा भगा, रिग सारिने सारे मपदर्माः ऑप, सानि धर्माः नीपर्णार्माः मपद लिए उन्यारा जानकारी बाताः यह जो मैंने स्वार अभी अभी बोले इन्हें कोई नॉर्मल मुजिशियन या कोई नॉर्मल इंसान जिसको संगीत से कोई वास्ता नहीं वो भी सुनेगा तो उसको लगेगा यार सेम ही स्वार तो आपने बोले वही मपधरेग मसारेग ही तो बोल रहे हूँ फर्क क्या लगा यह ना यह तो एक नॉर्मल लेमैन बोलेगा और एक संगीत का विद्यायरती वो भी कनफ्यूज हो जाएगा जैसे के हार्मोनियम पे अभी मैंने बजा की दिखाया ही पहली काली से मैंने बजाया गधनी कोमल लगे अब आप बोलोगे गधनी कोमल आपने दौनों में लगाए मैंने थोड़ा सा बीच में ब्रेक दे कि दूसरी चीज शुरू करी थी ताके आपको बता सकूँ कि यह एक चीज थी और यह एक चीज थी तो वो break देकर मैंने दो अलग-अलग चीज़ें तो गाई लेकिन क्या आपको फर्क मालूम चला अगर आपने रागें नहीं सीखी हैं वो वाली तो आपको फर्क नहीं बता होगा लेकिन अगर दोनों रागें आपके सीखी हुई हैं तो आप अच्छे से बता पाएंगे कि पहली जौनपूरी और दूसरी आपकी दरबारी थी ये फर्क वही इंसान बता सकता है जिसने उस राग की अच्छे से शिक्षा ली है उसका गायन किया है उसको सुना है अच्छे-च्छे कलाकारों से क्या-क्या की पॉइंट्स होते हैं दो संप्रकरती रागों में या किसी भी राग के चलन को समझने के लिए सबसे पहला तो हम देखते हैं कि उसकी स्वर कौन-कौन से उसमें लग रहे हैं अभी मैं आपको एक-एक करके की-पॉइंट्स बताऊंगा तो इन सारी बातों को नोट कीजेगा कि कैसे चीज़ें बदल भी जाती है इन्हीं केटेगरीज में और कैसे समान भी हो जाती है वो सब समझाएगा आपको यानि वही सेट अफ नोट्स लेकर मैं आपको तीन से चार से पांस रागें बता दूँगा कि इन्हीं सेट अफ नोट्स में देखी है सिर्फ एक-एक सुर को बदला जा रहा है और रागें बदल रही है और कैसे भाव बदल रहा है स्वरूप बदल रहा है यह तो एक चोटा सा एक्जामपल था जानपुरी और धरबारी का तो सेट अफ नंबर्स कि कितने सुर और कौन-कौन से लग रहे हैं जैसे कि मैं अभी यही राग चल रहे हैं तो इसी का एक्जामपल लूँ यह थाट आसावरी है थाट आसावरी में कई सारे राग निकलते हैं मैंने लॉक डाउन में मैं बहुत जादा खाली था यह यह कहूं कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि खाली दिमाग ईश्वर का भी घर होता है यह मैं थोड़ा opposite समझता हूँ खाली दिमाग लोग कहते हैं कि खाली पड़ा हुआ है तो यह कुछ न कुछ अभी destructive ही करेगा या destructive ही करेगा लेकिन मेरा ऐसा मानना है जैसे क्योंकि मैं जाउन साहब को क्याते हैं कि इतना खाली था अंदुरू मेरा कुछ पल कुछ दिन तो खुदा रहा मुझ में तो ये वो वाली बात भी हो जाती कि जब तक आप निर्मल निष्चल मन नी हो जाए, खाली मन नी हो जाए, तो इश्वर भी वास नहीं करते हैं, खेर, यह out of topic जा रहा है, मैं ख्रमा चाओंगा, लेकिन हाँ, तो खाली दिमाग शैतान का घर होता ही होगा, उन लोगों के लिए जो शैतानी प्रवर्तिके हैं, लेकिन जो creative लोग हैं, उनका खाली दिमाग शैतान का घर होता है, तो लोगडाउन में बस वही रहा कि खाली बैठे हुगे ते कुछ काम नहीं था, इतना जाद है करने को बाहर जाना नहीं था, तो मैंने एक पूरी PDF तयार करी, मैंने एक list तयार करी, और वो कैसे करी, भातखंडे जी की मेरे पास कई किताबे थी, और कुछ और राग परिशे भी थे, और भी कई किताबें थी, तो मैंने सब में से छटनी, छलनी कर करके, रागों की एक सूची तयार करी, कि कितनी रागे होती है कुल, और कौन-कौन सी राग जो है, वो किस थाट में और किस समय में आती, तो उसकी पूरी PDF तयार करके मैंने वीडियोज बनाये थे उस पर, तो आज वो PDF कही थोड़ा सहरा लेके मैं आपको बताऊं, तो एक थाट से कई राग निकलते हैं, यानि उन्हीं एक थाट से तो नहीं निकल रहे हैं, एक थाट के अंदर, एक थाट के अंदर केटेगराईज कई रागों को किया जा सक जाता है, इसको मैं इस तरह सा समझाने की कोशिश करूँ, जैसे कि तीन रंग मेन होते हैं, उन तीन से साथ रंग बन जाते हैं, विबग्योर जिसको हम कहते हैं, यानि कि जो इंद्रधनश के रंग हैं, वो साथ रंग बनते हैं, और उन साथ रंगों से कितने ही सारे शेड बन जाते हैं, आप बोलें तो लाल, तो लाल के पचासियों प्रकार हैं, कि ये भी लाल है, ये भी लाल है, ये भी लाल है, वो भी लाल है, लाल में थोड़ा ये मिला दो तो ऐसा लाल, लाल में थोड़ा वो मिला दो तो ऐसा लाल, यानि अलग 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 थोड़ा थोड़ तो नौ रसों से कितने ही भाव पैदा हो जाते हैं जब दो रसों को मिलाया जाए या एक रस की मात्रा intensity को बढ़ाया जाए density को बढ़ाया घटाया जाए तो एक तीसरा रस निकल के आता है जैसे मान लीजे प्रेम और को मिला लो तो एक तीसरा रस निकल के आएगा, कहते है वो शेर है कि तुम्हें आता है प्यार पे घुसा, हमें घुसे पे प्यार आता है, ऐसा करके एक शेर है, तो ये just an example कि कैसे दो रसों को मिला के एक तीसरा रस बनता है, कि हमें उससे चिड़ना भी है, जिसे कृष्णा और गोपी का जो भाव होत तो नो ही रसों से निकला की निकला, यानि मिक्स करके, इसी तरह से मूल जो रागें हैं, वो दस हैं, जिसे हम दस थाट भी मानते हैं, बिलावल, भैरवी, कल्यार, भैरव, खमाज, काफी, आसावरी, मारवा, पूरवी, तोड़ी, इन ही दस रागों से इतनी रागों ने जनम लिया, जिनने जन रागें कहा जाता है, उसके बाद कई, ये टॉपिक तो आता है, थाट राग वरगी करण, यानि रागों का वरगी करण, जिसमें कानड़ा अंग है, फिर आते हैं, जिसमें कानड़ अंग है फिर आते हैं मलहार अंग में तो मिया की मलहार है उसके बाद सारंग अंग आता है तो शुद्ध सारंग है या व्रिंदावनी सारंग है तो ये सारंग अंग के हैं बहरव अंग के कितने सारे आ जाते हैं बहरव वहीर बहरव वहरागी बहरव शिवम भी तोड़ी हर एक थाट के अंदर कई सारे राग हैं और हर एक अंग बहुत सारे अंग ऐसे हैं जिनके कई सारे जैसे नट अंग होता है तो नट बिलावल, नट बहरव ये नट के अंग होते हैं तो कई सारे अंग होते हैं ये राग अंग वालों का अलग है तो अमेरिका वालों का अलग है वही अंग्रेजी है वही स्विडन में अलग बोली जाती होगी या जर्मन में अलग बोली जाती है तो हिंदुस्तान में अलग बोली जाती है जो एक्सेंट है बोलने का ढंग बदल जाता है तो कई बार रागों में भी ऐसा होता है मान लीजिए भहरव और कालिंगडा का अगर फर्क लिया जाए तो भहरव के सुर जाते हैं इन ही सुरों में भहरव भी आती है और इन ही सुरों में कालिंगडा भी आती है फर्क सबसे पहला जो आता है पहला तो आपने ये देख लिया कि स्वर कौन कौन से लग रहे हैं कई बार तो जैसे गुणकली है तो आपने देखा ये बैरव से कैसे अलग हुई क्योंकि इसके स्वर अलगते हैं इसमें गवर नी नहीं लगा वर्जित हुआ तो सबसे पहला पॉइंट तो आता है number of स्वर तो उससे तो फर्क easily हो जाता है लेकिन दूसरा जो आता है वो है चलन यानि राग की प्रकरती गंभीर है या चंचल है गंभीर यानि उसके स्वर आराम आराम से आंदुलन गमक मीड के साथ लगेंगे और कुछ जैसे ही ये आभूशन हटा दिये जाएं तो वो साधा हो जाते हैं चंचल प्रकरती की जैसे भैरव और कालिंगडा का परक है अब भैरव जाती है सरे गा गमारे रेजा जागो मोहन प्यारे जागो रिशब में आंदुलन आ गया लेकिन यही अगर कालिंगडा जाती है तो वो सीधी सीधी जाती है इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ और यही मैंने अपने गुरूं से सीखा है कि हर राग को तेजी में गाना आवश्यक नहीं है दर्बारी का जो चलन है वो वक्र है अगर उसको वक्र ही गाएंगे तो ही दर्बारी खिलेगी अगर उसे सपाट कर दिया तो जान पूरी बन जाएगी आसा अवरी में चली जाएगी ऐसा है दर्बारी में हम जब दरुद गाते हैं तो ये कहां तक सही है बताईए आप उनकी बात छोड़ दीजे दर्बारी एक ऐसी रागिनी है जो के पंचम के आगे नहीं जाती नीचे जाती है उसमे अगर हम दरुद करें और गाएं तो कैसे लगए आपको सूर का हिसा बैसूर सभी जगे पर मीठे ही लगते हैं इसका मतलब यह नहीं कि वो दर्बारी है कुछ तो रिस्टिक्शन कुछ तो डिसिप्लिन हुई तभी तो शास्त्रिय कहा है उसको हम नंगानाश नहीं कर सकते हैं शास्त्रि संगित में तो रागों के चलन में पहला जो पॉइंट आये है सुरों की दूरी कितशनी है क्या क्या कितनी कितनी दूर में सुर लग रहे हैं यानि कोमल लग रहा है कि शुद्ध लग रहा है सेकंड पॉंट आया चंचलता गंभीरता है या चंचल है यानि उसका चलन की जो प्रक्रती है वो कैसी है उसके अलावा बहुत सारे फार्ख यह आते हैं कि उसकी ले क्या होगी अब वो गंभीरता और उसी में आ गई और उसी में उसके और्नमेंट भी आ गई जैसे ही गंभीरता की बात आती है कि राग गंभीर है तो उसमें अपने आम मींड, गमक, आंदोलन इसका प्रयोग जादा होने लगेगा और जैसे चंचलता आती है तो ये सारी चीज़ें हटके कण, मुर्की, खटके इसका प्रयोग जादा हो जाता है तो ये फर्ख पढ़ जाता है अब मान लीजिए दूसरा, एक और फर्ख दिहान में आता है जो है न्यास न्यास यानि कौन से स्वर पे टिका जाएगा कई बार स्वर के टिकाव से राग बदल जाती है जैसे मान लो आप अगर मलहार गा रहे हो वैसे तो अगर राग की परिभाशा में जाए तो राग की परिभाशा होती है रंजक स्वर समूह यानि स्वर संगती जो स्वर संगती है उसी से राग पहचानी जाती है अगर बिलावल गाओगे तो तो अब बिलावल अंग की जितनी रागें आएंगी उसमें जादातर ये मगा मरे का इस्तमाल होगा तो ये तो बिलावल थी अब मालो यमनी बिलावल गानी है तो यहाँ पे यमन नीरेगा और बिलावल मागा मारे तो मागा मारे जो है ना इतना इंपोर्टेंट अंग है जो आपका बिलावल का अंग है यानि स्वर संगती आपको पहचाननी होती है फिर नियास पहचानना होता है जैसे मान लीजिये मारवा या आप क्या बोलते हैं सोहनी में या पूरिया में फर्क करेंगे तो मारवा का जो सबसे नियास है वो है दहवत यानि वादी स्वर उसका ख्याल रखना होता है अब स्वर यही है पूरिया के भी लेकिन पूरिया जाती है लेकिन मारवा जाएगी तो उसमें निशाद को किस तरह से वक्र करके पूरिया बनाया जाता है वो देख लिया आपने उसके बाद हम आते हैं राग के सब्तक में कि राग का चलन कि सब्तक में है यानि वो पूर्वांग परधान है या उत्तरांग परधान है अगर वो राग पूर्वांग में है जैसे मारवा होती है वो आपकी पूर्वांग परधान है यानि वो मंदर सब्तक में जादा खिलती है क्यूंकि उसका चलन वहां है और फिर वो मारवा हो जाएगी अगर इसी को चलन को आपने उदर तार में कर दिया और मध्य के उपर ले गए तो फिर वो मारवा नहीं खिलेगी फिर वो लगेगा कोई दूसरी राग आप गा रहे हो तो एक ये भी राग का फर्क होता है सबसे पहला हुआ सेट अफ नोट्स उसके बाद सेकेंड हुआ राग की प्रकरती हुई चंचल है गंबीर है थर्ड हुआ कि उसका वादी समवादी उसका नियास कहां पर है और फिर हुआ उसकी स्वर संगतियां कौन कौन सी है खास जैसे अगर मलहार गाते हो तो ये रेपा की जो संगती है ये मलहार का अंग है खास करके अब कई लोग मलहार में कानणा अंग भी देखते हैं लेकिन रेपा जादातर अगर आप कानणा में लगा दोगे तो वो मलहार अंग होता है तो ऐसे भी पहचानना होता है कि रागों का कौन सा अंग किस उसमें जाता है I know ये बहुत जादा confusing हो रही होगी शायद कुछ students के लिए क्योंकि उनको ये रागे नहीं पता है लेकिन मैं आपको वो points बता रहा हूँ कि कैसे अलग-अलग रागों का फर्क हो जाता है क्योंकि जैसे ही इनके अक्षर अटा दी ना इन्हें अगर आकार में गाने लगे तो यह आपको सारी similar sound करेंगी क्यों क्योंकि इनमें शब्द तो है नहीं कोई दूसरा अक्षर तो इस्तिमाल हो नहीं रहा है जितनी ऐसी वाली आँके हैं वो सारे हमारे लिए चाइनीज हो गए इसलिए हम जो हमारा जो नौर्थ इस्टन एरिया है इंडिया का उनको भी हम नागा लेंड चीनी जापानी बोलते हैं कि ऐसा नहीं है थोड़ा फर्क होता है उनमें जब आप देखने जाएंगे तो पता पड़ेगा क्योंकि वो इसी एरिया में रहते हैं इसलिए थोड़ा उनका शारेरिक आकरिती या बोलचाल जो होगी थोड़ी सी मैच करेगी लेकिन वो है नहीं सबकी पैदाईश परवर सागा मधनीसा का मतलब हर बार बिलाव बिन शरज नहीं होती यह एक्जामपल में आपको देता हूँ अभी जैसे चल रहा है सागा मधा नीशा तो अब यह सागा मधा नीशा जो है यह शुद्द लगे तो बिनेशारज हो गई धनीसा गमा धनीशा निधा मा गमा गमा गश अब यही ग और नी जो मैंने शुद्ध लगायते हैं, इन्हें मैं कोमल कर दूँ, दोनों गंधार और निशाद को कोमल करके, तो यहीं से बन जाती है बागे श्री. अगर पंचम को मैं लगाऊं और नहीं भी लगाऊं, तो भी यह बागे श्री है, क्योंकि कई लोग पंचम के साथ गाते हैं, कई पंचम के बिना गाते हैं. अब रिशब भी लगाना पड़ेगा, तब बागे श्री खिलेगी. अमाली जे इसी का गंधार कोमल की जगाँ शुद्ध कर दिया, तो यहां रागे श्री बनती है. उनके जो बारीक नुआंसे हैं, वो तो हैं हैं, जैसे बागे श्री में धगा, ऐसे नहीं जाता है, लेकिन रागे श्री में धगा मारे सा, ऐसे जाता है. अमाली जे इसी में मैं सागा माधा नीसा की जगा गधनी कोमल कर दूँ, तो वो सागा माधा नीसा मालकोंस हो जाती है. अब यही सागा माधा नीसा मालकोंस हो जाती है, इसी तरह से कई सारी रागे बन जाती हैं, मान लीजे इसी तरह से अगर आप कई रागे कैसे बनती हैं, स्वर इदर के उधर करके जैसे राग मुलतानी हैं, अब यह तोड़ी थाट की राग है, तो अब इसका गंदार जो है तोड़ी का है, इसी तोड़ी थाट में रखा गया था, लेकिन इसी का रिशब और धहवत शुद्ध करके मधुवंती बनानी गई, निसागा माबने सधा पामाबागा सारे, निसाधा निसागरे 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 लेकिन कई लोग तब भी इसे तोड़ी थाट में मानते हैं, यानि स्वर इधर से उधर करके देखी कैसे रागें बदलती हैं उनकी स्वर संगतियां बदल के कैसे रागें बदलती हैं लेकिन खास जो चीज राग में होती है वो होती है शुरुती तोड़ी का गंधार बहरवी का गंधार और आपका दरबारी का गंधार ये तीनों कोमल पर एक नहीं होंगे, इनकी शुरुतियां अलग अलग होती हैं, तो इस तरह से भी रागें बदली जाती हैं, तो यानि बहुत से पॉइंट हैं, जो राग के चलन में आते हैं, राग का चलन पहचानने में और उनकी समतावे भिन्नता करने में, कई लोग क्या करते हैं, कि सिर करिए कि दो रागें आपस में कैसे अलग-अलग होती हैं, जैसे दो रंग आपस में अलग होते हैं, जैसे दो भाव, दो रस आपस में अलग-अलग होंगे, उसी तरह से रागें भी अलग-अलग होती हैं, और इनको सुनना समझना पड़ता है कि जो भाव दरबारी में हैं वो जौनपूरी में नहीं हैं, वो दौनों रास अलग-अलग हैं, तो कैसे आप कहा सकते हैं कि दो रागें एक जैसी साउंड कर रहे हैं, just because क्यूंकि उनके जो अक्षर हैं वो सेम है, अब सारे गम अपधन ही तो नहीं बदल देंगे न, हमारे यहां स्वर अगर हटा भी दिया जाएं तब भी भाव वही रहेंगे, क्योंकि आकार भी लगे या अक्षर कोई भी लगे, शुरुतियां वही रहती हैं, दौनी वही रहती हैं, भाव वही रहता है, तो खांस करके यह फर्ख था, मेरे ख्याल से मैंने समझानी की कोशिश करी, थोड़ा लंबा हो गया वीडियो, और भी कई सारे पॉइंट्स थे इसमें जो रहे गए, जो समझाने थे, मगर किसी और दिन शायद फिर चर्चा करेंगे, लेकिन, I hope I was थोड़ा बहुत clear, बाकि इस टॉपिक पर और बात करेंगे, बहुत शुक्रिया,